नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो का अपडेट्स आपको मिलते रहें। मेरे चैनल के बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो ट्रांसलेशन के फील्ड में अपना career बनाना चाहते हैं। यहाँ मैं बात सिर्फ इंग्लिश हिंदी ट्रांसलेशन का ही कर रहा हूँ। तो बहुत सारे क्वेरीज आते रहते हैं, तो उन सभी प्रश्नों का जवाब देने का प्रयास करूँगा मैं इस लेक्चर में। तो जो अनुवाद के क्षेत्र में हिंदी अंग्रेजी या फिर अंग्रेजी से हिंदी क्षेत्र में जो अपना career बनाना चाहते हैं, तो शुरू से अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो के यहाँ पर मैं सिर्फ सरकारी क्षेत्रों के बारे में बात कर रहा हूँ कि सरकारी क्षेत्र में career बनाने के लिए आपके पास क्या-क्या संभावनाएं हैं। तो इसके लिए एक एग्ज़ाम होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा, जिसके माध्यम से केंद्र सरकार के कार्यालय में आपकी नियुक्ति होती है। तो ये इसको तीन प्रकार का नाम होता है इस पद का। जो ट्रांसलेटर का जो एग्जाम होता है, इस पद के तीन नाम होते हैं। पहला तो है जूनियर ट्रांसलेटर एग्जाम बोलते हैं, जूनियर ट्रांसलेटर कनिष्ठ अनुवादक। दूसरा इसका नाम है जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, कनिष्ठ हिंदी अनुवादक। और इस पद का तीसरा नाम है जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर, कनिष्ठ अनुवाद अधिकारी। तो ये तीन नाम है, तीनों सेम डेजिग्नेशन है और सेम पे स्केल रहता है। अब इसके लिए भर्ती करने के लिए समय समय पर स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा क्या होता है, वैकेंसी आती है। आप रोजगार समाचार या फिर एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में देख सकते हैं, पेपर में भी आता है। इसके आधार पे दो प्रकार के कार्यालय में भर्ती होती है। जूनियर ट्रांसलेटर का जो एग्जाम होता है एसएससी के द्वारा, इसके अंतर्गत दो प्रकार के कार्यालयों में भर्ती होती है। एक होता है सी एस ओ एल एस, इसे बोला जाता है central secretariat official language service, केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा। केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा, जिसे हम सी एस ओ एल एस कहते हैं, central secretariat official language services, इसके अंतर्गत यदि आपका चयन हो जाता है तब आपकी नियुक्ति दिल्ली में ही होगी, क्योंकि इसके लगभग नब्बे प्रतिशत पद जो हैं दिल्ली में ही केंद्रीय सचिवालयों में हैं। जैसे भारत निर्वाचन आयोग हो गया या फिर मंत्रालय हो गया, कृषि मंत्रालय, वित्त मंत्रालय या फिर और बड़े-बड़े जो कार्यालय हैं। तो केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा सी एस ओ एल एस जो एग्जाम है, इसके तहत यदि आपकी भर्ती होती है तब आपकी नियुक्ति अधिकांशतया दिल्ली में ही होगी, क्योंकि नब्बे प्रतिशत पद जो हैं दिल्ली में हैं। मतलब परीक्षा एक ही होगी और दोनों जगह आपका सिलेक्शन हो जाएगा जैसा आपने प्रायोरिटी भरा होगा। इसके बाद होता है सबऑर्डिनेट ऑफिस। सबऑर्डिनेट ऑफिसेज को बोलते हैं हम अधीनस्थ कार्यालय। अधीनस्थ कार्यालय वे होते हैं जो दिल्ली से बाहर होते हैं, किसी मंत्रालय के अंतर्गत होते हैं, जैसे कि सेंट्रल जीएसटी है या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, महालेखाकार कार्यालय है, आकाशवाणी है, इस टाइप के जितने कार्यालय हैं अदर, मतलब जो दिल्ली से बाहर हैं उन्हें कहा जाता है सबॉर्डिनेट ऑफिसेज, यहाँ पर भी आपकी नियुक्ति हो सकती है। ये तो हो गया आपका कहाँ कहाँ आपकी पोस्टिंग होगी। अब इसके बाद मैं बता देता हूँ इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। यदि ग्रेजुएशन में आपका हिंदी सब्जेक्ट रहा है तो पीजी आपका हिंदी में होना चाहिए, और यदि आपका ग्रेजुएशन में इंग्लिश एज अ सब्जेक्ट रहा है तो पीजी आपका हिंदी में होना चाहिए, वाइस वर्सा। इसके अलावा आपके पास ट्रांसलेशन में इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेशन और vice versa, Hindi to English, English to Hindi, इस ट्रांसलेशन में आपका क्या होना चाहिए, आपके पास डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए। ट्रांसलेशन में डिप्लोमा इंग्लिश हिंदी में या हिंदी इंग्लिश ट्रांसलेशन में डिप्लोमा होना चाहिए या फिर ट्रांसलेशन में सर्टिफिकेट कोर्स होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए ट्रांसलेशन में। और कहाँ से? किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आपके पास कोई डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये अनिवार्य योग्यता है। तो ये आप समझ गए होंगे। और ये आप कहाँ से कर सकते हैं, जैसे कि Indira Gandhi national open university से पीजी डिप्लोमा होता है, और आप दिल्ली विश्वविद्यालय या फिर अन्य विश्वविद्यालय की आप वेबसाइट में देखिएगा तो इसको आप पत्राचार माध्यम से भी कर सकते हैं। कुछ जगह रेगुलर कोर्स करना पड़ेगा, कुछ जगह आपको पत्राचार पाठ्यक्रम करना पड़ेगा। लेकिन मैं आपको बेसिकली बता रहा हूँ कि ऊपर में पीजी पीजी करने के बाद आपके पास या तो डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये अनिवार्य है। जितना मैं बातें बता रहा हूँ आपको <clears throat> ये सभी अनिवार्य है। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जो पदोन्नति के जो अवसर कहाँ पर ज़्यादा होते हैं, सेंट्रल सेक्रेटरिएट ऑफिशियल लैंग्वेज, केंद्रीय सचिवालय राजभाषा सेवा के अंतर्गत यदि आप चयनित हो जाते हैं तो आप यदि जूनियर ट्रांसलेटर के पद पर भर्ती हो जाते हैं उनतीस तीस साल की उम्र में, तो रिटायरमेंट तक कम से कम आप डायरेक्टर अथवा निदेशक, जो टॉप लेवल का जो पोस्ट होता है उस फील्ड में, वहाँ तक आप जा सकते हैं तीस साल के करियर में। तो समझ सकते हैं आप जूनियर ट्रांसलेटर के पद पर आप भर्ती होंगे और आप लगभग डायरेक्टर जो टॉप लेवल का पोस्ट होता है। इसमें प्रमोशन कैसे होता है, जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर, फिर सीनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर, फिर असिस्टेंट डायरेक्टर, फिर डिप्टी डायरेक्टर, फिर ज्वाइंट डायरेक्टर, उसके बाद डायरेक्टर। पहले कनिष्ठ अनुवाद अधिकारी, फिर वरिष्ठ अनुवाद अधिकारी, फिर सहायक निदेशक राजभाषा, फिर उप निदेशक राजभाषा, फिर संयुक्त निदेशक राजभाषा और उसके बाद निदेशक राजभाषा। ऐसी आपकी पदोन्नति होती है। तो सी एस एल एस में पदोन्नति के पर्याप्त अवसर हैं, वहाँ पद भी ज़्यादा होते हैं। इसके बाद सबऑर्डिनेट ऑफिसेज में यदि आप भर्ती हो जाते हैं कनिष्ठ अनुवादक के पद पर या फिर जूनियर ट्रांसलेटर या जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर या फिर जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर के पद पर यदि आप भर्ती हो जाते हैं, तब आपकी पदोन्नति उपनिदेशक के पद तक हो जाएगी, deputy director D D O L deputy director तक आपकी पदोन्नति हो जाएगी।
अब आप समझ गए होंगे केंद्र सरकार के कार्यालय में क्या होता है, जो धारा तीन तीन के जो दस्तावेज हैं, राजभाषा अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की धारा तीन तीन के अंतर्गत जो चौदह दस्तावेज हैं, जैसे आदेश है, कार्यालय आदेश है, कार्यालय ज्ञापन है, ज्ञापन है, या फिर अधिसूचना है, या फिर भारत के राजपत्र में जो प्रकाशित होने वाले समय समय पर नोटिफिकेशन है, और जो पार्लियामेंट क्वेश्चन है, संसदीय प्रश्न, और जो प्रशासनिक रिपोर्टें इत्यादि प्रकाशित होती हैं, प्रेस विज्ञप्ति है, प्रेस नोट है, है ना, एग्रीमेंट है, लाइसेंस है, इन सभी चीज़ों का क्या करना होता है, आपको द्विभाषी अनुवाद करना होता है। और प्रायः अनुवाद किस भाषा में होता है, अंग्रेजी से हिंदी में प्रायः अनुवाद होता है, कभी-कभी हिंदी से अंग्रेजी में भी अनुवाद किया जाता है। अब ये गूगल ट्रांसलेशन भी आ गया है, तो गूगल ट्रांसलेशन की सहायता से भी आजकल बहुत सारे अनुवाद कार्य हो जा रहे हैं केंद्र सरकार के कार्यालय में। लेकिन केंद्र सरकार के कार्यालय में पारिभाषिक शब्दावली का प्रयोग किया जाता है, टेक्निकल टर्मिनोलॉजी का प्रयोग किया जाता है, इसलिए अनुवादकों की जरूरत पड़ती है। इसके बाद जो जॉब का नेचर बता रहा हूँ, एक तो अनुवाद करना होता है आपको, दूसरा क्या होता है, भारत सरकार की राजभाषा नीति का अनुपालन सुनिश्चित करना होता है। मतलब भारत सरकार ने हिंदी को जो राजभाषा बनाया हुआ है, उसमें जो जो नियम कानून निर्धारित किए गए हैं, उन नियम कानून का अनुपालन सुनिश्चित करवाना आपको होता है। मतलब ये सब जिम्मेदारियां होती हैं। हिंदी पखवाड़ा मनाना या फिर हिंदी मैगजीन पब्लिश करना और जाकर राजभाषा निरीक्षण करना, और माननीय संसदीय राजभाषा समिति का जब निरीक्षण होता है तो उसका पूरा काम देखना। बाकी जो लोग बहुत सुकून भरी ज़िंदगी चाहते हैं, बहुत आराम से इजी गोइंग नौकरी करना चाहते हैं, तो यह जॉब उनके लिए बहुत ही सूटेबल है, कोई बहुत ज़्यादा चैलेंज इसमें नहीं है। तो और महिलाओं के लिए तो बहुत ही सूटेबल जॉब है मेरे हिसाब से। यदि महिलाएँ लड़कियाँ इस जॉब को करना चाहती हैं तो अपने परिवार को भी समय दे पाएंगी, और ये थोड़ा इंटेलेक्चुअल टाइप का काम है, जिनकी भाषा में रुचि है, अनुवाद में रुचि है, उनके लिए बहुत अच्छा है। तो इस प्रकार मैं आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ, केंद्र सरकार के कार्यालय में दो प्रकार से भर्ती होती है, central secretariat official language services, यहाँ पर आप डायरेक्टर तक प्रमोट हो सकते हैं। इसके बाद होता है सबऑर्डिनेट ऑफिस, यहाँ पर आप डिप्टी डायरेक्टर तक प्रमोट हो सकते हैं। और इसके लिए वैकेंसी निकलती है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा, जिसे आप एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ या रोजगार समाचार में देख सकते हैं। आपको क्वालिफिकेशन बता दिया हूँ, ग्रेजुएशन में यदि हिंदी सब्जेक्ट है तो पीजी में अंग्रेजी होना जरूरी है, और ग्रेजुएशन में यदि इंग्लिश है तो पीजी में हिंदी होना जरूरी है। इसके अलावा आपके पास डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से। तो किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से आप डिप्लोमा या फिर ये कर सकते हैं। इसके बाद कुछ छात्र और मेरे से पूछ रहे थे कि पीजी करने से या फिर इसके बाद पीएचडी करने से क्या कुछ फ़ायदा हुआ। यदि आप एजुकेशन के फील्ड में जाना चाहते हैं, आप पढ़ाना चाहते हैं, प्रोफेसर बनना चाहते हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर, तो इसके लिए आपको फिर एमए करना पड़ेगा, पीएचडी करना पड़ेगा। लेकिन इस क्षेत्र में अवसर बहुत कम होते हैं, अंग्रेजी से हिंदी, हिंदी से अंग्रेजी। तो इस क्षेत्र में प्राय जो हिंदी के प्रोफेसर होते हैं या फिर अंग्रेजी के होते हैं वही लोग पढ़ा देते हैं, क्योंकि वो डिप्लोमा वगैरह वो कर चुके होते हैं तो पढ़ा सकते हैं। तो उस क्षेत्र में मुझे लगता है कि उस क्षेत्र में करियर की संभावनाएँ बहुत कम हैं। फिर भी आप अपने स्तर पर पता कर सकते हैं, लेकिन यदि आप केंद्र सरकार के कार्यालय में आ जाते हैं तब आपके पास ये अपॉर्चुनिटीज़ है। तो यदि आप बहुत ही पीसफुल ज़िंदगी चाहते हैं, ज़्यादा चैलेंजिंग काम नहीं चाहते हैं, क्योंकि ये मेन स्ट्रीम का जॉब नहीं है, आप हमेशा ध्यान में रखिए ये किसी भी कार्यालय के मेन स्ट्रीम का जॉब नहीं है। इनका काम होता है सिर्फ भारत सरकार की राजभाषा नीति का अनुपालन सुनिश्चित करना और दूसरा ज़रूरी दस्तावेजों का हिंदी से अंग्रेजी में अथवा अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद करना। और प्रायः आपको अनुवाद करना होता है <clears throat> अंग्रेजी से हिंदी में ही प्रायः आपको अनुवाद कार्य करना होता है। तो इसके बाद भी यदि आपके मन में कुछ प्रश्न हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। और ये Indira Gandhi national open university से एक साल का पीजी डिप्लोमा होता है, पीजी डिप्लोमा इन ट्रांसलेशन। लेकिन इसने जो जो रिक्रूटमेंट आता है उसमें डिप्लोमा और वो लिखे रहता है, पीजी डिप्लोमा का उल्लेख नहीं रहता। तो आप एक बार स्टाफ सिलेक्शन कार्यालय में जा फ़ोन करके भी पता कर सकते हैं कि आप पीजी डिप्लोमा को भी अलाउ करते हैं कि नहीं, क्योंकि इसमें जो डिग्री का क्रम होता है इस प्रकार होता है ट्रांसलेशन के फील्ड में। सबसे छोटा है सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट के बाद आता है डिप्लोमा, डिप्लोमा के बाद होता है पीजी डिप्लोमा, पीजी डिप्लोमा के ऊपर है एमए इन ट्रांसलेशन, उसके ऊपर होता है पीएचडी। तो ये इस प्रकार इसका डिग्री का क्रम होता है। तो निश्चित रूप से आप लोगों को मेरा यह प्रयास अच्छा लगा होगा। बहुत ही पीसफुल सुकून भरी ज़िंदगी चाहते हैं तो इस फील्ड में आप जा सकते हैं। बाकी आपको बता देता हूँ कि यह मेन स्ट्रीम का जॉब नहीं है। जैसे आप सेंट्रल जीएसटी डिपार्टमेंट में जाते हैं तो वहाँ मेन काम क्या है, टैक्स कलेक्ट करना है, आपको राजभाषा से संबंधित काम करना पड़ेगा। तो यदि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में जाते हैं तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट वालों का मेन काम क्या है, टैक्स कलेक्शन करना है। महालेखाकार कार्यालय का काम क्या है, ऑडिट करना होता है। तो इस तरह आप पाएंगे कि जो राजभाषा जो कार्मिक होते हैं एक अलग ही क्षेत्र होता है, जिसका मुख्य उद्देश्य क्या होता है, भारत सरकार की राजभाषा नीति का अनुपालन सुनिश्चित करना। और यह अनुवाद के लिए भी आजकल भारत सरकार राजभाषा विभाग ने कंठस्थ करके सॉफ्टवेयर लाया हुआ है, कंठस्थ, जो सी डैक के द्वारा बनाया गया है, पुणे में एक कंपनी है, कंठस्थ मंत्रा इत्यादि सॉफ्टवेयर भी आ चुके हैं ट्रांसलेशन के लिए। और इसके बाद गूगल ट्रांसलेशन का भी बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जा रहा है। लेकिन चूंकि केंद्र सरकार के कार्यालय में जो जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है उन्हें हम कहते हैं पारिभाषिक शब्दावली, टेक्निकल टर्मिनोलॉजी। इसके लिए भारत सरकार ने सन उन्नीस सौ इकसठ में वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग का भी गठन किया हुआ है, है ना, commission for scientific and technical terminology, उन्नीस सौ इकसठ में इसका गठन हुआ है। तो उन शब्दों का हमको प्रयोग करना होता है। तो यह सारी बातें हैं। इसके बाद आप विभिन्न विश्वविद्यालयों की वेबसाइट में जाकर आप देख सकें कि कहाँ पर आप पत्राचार का पाठ्यक्रम के द्वारा या फिर रेगुलर कोर्सेज के द्वारा आप कौन सा कोर्स कर सकते हैं, सर्टिफिकेट करना चाहते हैं कि डिप्लोमा करना चाहते हैं। और ये जो वेबसाइट है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के, वहाँ पर जाकर आप पिछली जो वैकेंसी है इस पर मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, उसको भी जाकर देखें कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो इस प्रकार मैं आप लोगों का डाउट को दूर करने का मैंने प्रयास किया है। मेरी तरफ से ढेर सारी शुभकामनाएं जो इस क्षेत्र में जाना चाहते हैं। देखिए, कोई भी काम अच्छे या बुरा या फिर दोयम दर्जे का नहीं होता है, वो आपके ऊपर होता है कि आप किस फील्ड को चूज़ करते हैं। और किसी भी फील्ड में आप यदि अपना सर्वश्रेष्ठ देते हैं, में आपको अपने काम से संतुष्टि मिलती है, तो हर काम बहुत अच्छा होता है, है ना। वो आपके ऊपर है कि कौन सा क्षेत्र आप चुनते हैं और उसमें आप अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं कि नहीं, क्योंकि अंत में आपकी खुद की संतुष्टि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि आप जो काम कर रहे हैं उससे आप पूरी तरह संतुष्ट हैं कि नहीं। तो मेरी मेरी ओर से ढेर सारी शुभकामनाएं। यदि आज का मेरा यह लेक्चर अच्छा लगा होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही यह ध्यान में रखें कि मैंने यहाँ पर सिर्फ शासकीय क्षेत्रों की बात की है, शासकीय क्षेत्रों में अनुवाद के क्या अवसर होते हैं। तो इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।